करवा चौत व्रत कथा एक साहुकार था जिसके साथ बेटे और एक बेटी थी साथो भाई वा बहन एक साथ बैट कर भोजन करते थे एक दिन कार्तिक की चौत का व्रत आया तो भाई बोला की बहन आओ भोजन करे बहन बोली की आज करवा चौत का व्रत है चांद उगने पर ही खाऊंगे तब भाईयों ने सोचा की चांद उगने तक बहन भूकी रहेगी तो एक भाई ने दिया जलाया दूसरे भाई ने चलनी लेकर उसे ढखा और नकली चांद दिखा कर बहन से कहने लगे कि चल चांद उगाया है अर्ग दे लें बहन अपनी भाईयों से कहने लगी कि चलो अर्ग दे तो भावियां बोली तुम्हारा चांद उगा होगा हमारा चांद तो रात को गएगा बहन ने जब अकेले ही अर्ग दे दिया और खाने लगी तो पहले ही ग्रास में बाल आ गया दूसरे ग्रास में कंकड आया और तीसरा ग्रास मूँ की और किया तो उसके ससुराज से संदेशा आया कि उसका पती बहुत बीमार है जल्दी भेजो माने जब लड़की को विदा किया तो कहा कि रास्ते में जो भी मिले उसके पाउं लगना और जो कोई सुहाग का आशीज दे तो उसके पल्ले में गांट लगा कर उसे कुछ रुपए दे रा बहन जब भाईयों से विदा हुई तो रास्ते में जो भी मिला उसने यही आशीज दिया कि तुम साथ भाईयों की बहन तुमारे भाई सुखी रहें और तुम उनका सुख देखो सुहाग काशीज किसी ने भी नहीं दिया जब वह ससुराल पहुची तो दर्वाजे पर उसकी छोटी ननत खड़ी थी वह उसके भी पाउं लगी तो उसने कहा कि सुहागिन रओ सपूती हो तो उसने यह सुनकर पल्ले में गांट बान लिया और ननत को सोने का सिक्का दिया जब भीतर गई तो सास ने कहा कि पती धर्टी पर पड़ा है तो वा उसके पास जाकर उसकी सेवा करने के लिए बैड गए बाद में सास ने दासी के हाथ बची खुची रोटी भेज दी इस प्रकार से समय बीटते बीटते मार्ग शीर्स की चौत आई तो चौत माता बोली करवा ले करवा ले भाईयों की प्यारी करवा ले लेकिन जब उसे चौत माता नहीं दिखलाई दी तो वा बोली है माता आपने मुझे उजाडा तो आप ही मेरा उद्धार करेंगी आपको मेरा सुहाग देना पड़ेगा तब उस चौत माता ने बताया कि पौश की चौत आएगी वह मेरे से बड़ी है उसे ही सब कहना वही तुम्हारा सुहाग वापस देगी पौश की चौत आकर चली गई माख की चली गई फालगुन की चली गई चैत्र वैशाग, जेस्ट, आसाल और शावन भादो की सभी चौत आई और यही कहकर चली गई की आगे वाली को कहना असावच की चौत आई, तो उसने बताया कि तुम पर कार्तिक की चौत नाराज है उसी ने तुम्हारा सुहाग लिया है, वही वापस कर सकती है वही आएगी तो पाउँ पकड़कर विंती करना यह बता करवा भी चली गई, जब कार्तिक की चौत आई, तो वह गुस्से में बोली भाईयों की प्यारी करवा ले, दिन में चान उगानी करवा ले, वरत खंडन करने वाली करवा ले, भूकी करवा ले तो यह सुनकर वह चौत माता को देखकर उसके पाउँ पकड़कर गड़गणाने लगी हे चौत माता, मेरा सुहाग तुमारे हाथों में है, आप ही मुझे सुहागिन करे तो माता बोली, पापिन हत्यारिन मेरे पाउँ पकड़कर क्यों बढ़ गई तब वह बोली कि जो मुझ से भूल हुई उसे शमा कर दो, अब भूल नहीं करूंगी तो चौत माता ने पसंद होकर आँखों से काजल, नाकूनों में से महंदी और टीके में से रोली लेकर छोटी उंगली से उसके आदमी पर छीटा दिया तो वह उटकर बैट गया और बोला कि आज मैं बहुत सोया, वह बोली क्या सोया, मुझे तो बारह मैने हो गए अब जाकर चौत माता ने मेरा सुहाग लोटाया तब उसने कहा कि जल्दी से माता का पूजन करो जब चौत की कहानी सुनी, करवा का पूजन किया तो प्रसाद खाकर दोनों पती पत्मी चौपड खेलने बैट गए नीचे से दासी आई, उसने उन दोनों को चौपड पासे से खेलते देखा तो उसने सासु जी को जाकर बताया तब से सारे गवों में यह बात प्रसिद्ध होती गए कि सब इस्त्रियां चौथ का वरत करें तो सुहाग अटल रहेगा जिस तरह से साहुकार की बेटी का सुहाग दिया उसी तरह से चौथ माता सब को सुहागिन रखें यही करवा चौथ के उपवास की सरातन महिमा है